की चर्चा कर रहे थे हम। तो बल में आपने देखा, अब बल का मात्रक हमने चर्चा की है, बल का मात्रक कौन सा होता है, बल की एक अन्य डेफिनेशन क्या हो सकती है, बल क्या करता है, बल एक भौतिक राशि है, भौतिक राशि भी कौन सी है, सदिश। बल एक भौतिक राशि है जो स्थिर या गतिमान, स्थिर या गतिमान वस्तु की स्थिति में क्या करती है, परिवर्तन करती है। जैसे आपने देखा होगा मेज पे किताब रखी है, जैसे ही आपने उसको उठाया तो उसकी स्थिति में क्या हुआ, परिवर्तन। ये किस कारण हुआ, बल के कारण से, क्योंकि आपने उसको पेशीय बल लगाया। हाथों के द्वारा कौन सा बल लगता है, पेशीय बल। इसके बाद आगे चर्चा करते हैं हम नेक्स्ट, बल किस किस पर डिपेंड करता है, बल किस किस पर निर्भर करता है, बल की निर्भरता, बल किस किस पर निर्भर करता है। देखो बल वस्तु के परिमाण पर निर्भर करता है, वस्तु के परिमाण पर, वस्तु के परिमाण पर और वस्तु के भार पर, वस्तु के भार पर और कार्य करने की दिशा पर, कार्य करने की दिशा पर। आप जिस दिशा में कार्य करोगे उस दिशा पर बल डिपेंड करता है। याद रखनी है दोस्तों, ये पूछी जा सकती है आपसे, निम्न में से बताइए बल किस किस पर डिपेंड करता है। आपको कोई तीन या दो दे देंगे और दो अलग से दे देंगे या फिर एक अलग से दे देंगे, तो आपसे वहां पर पूछा जा सकता है किस पर डिपेंड करता है, वस्तु के परिमाण पर, भार पर, कार्य करने की दिशा पर, इन तीनों पर बल डिपेंड करता है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी वस्तु पर बल लगाने पर जो विस्थापन उत्पन्न होता है क्या कहलाता है। डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है। अभी आपने चर्चा की है बल पर, किसी वस्तु पर बल लगाने पर जो विस्थापन उत्पन्न होता है क्या कहलाता है। दोस्तों वो क्या कहलाता है, कार्य कहलाता है। एक्सप्लेन करते हैं कैसे। कार्य को रिप्रेजेंट करते हैं डब्लू से, कार्य को रिप्रेजेंट करते हैं डब्लू से, और बल एफ गुणा डी, एफ इंटू डी। तो किसी वस्तु पर बल लगाने पर, अब आप किसी वस्तु पे बल लगा रहे हो, धक्का दे रहे हो, मतलब बल लगा रहे हो, तो आप बल लगाओगे तो क्या होगा, उसकी स्थिति में परिवर्तन होगा। माना कि ये मार्कर है, मैंने इसको धक्का दिया तो ये इस हाथ से उस हाथ में गया, तो ये क्या हुआ, स्थिति में परिवर्तन।
तो ये क्या कहलाएगा? कार्य। मतलब मैंने ये क्या किया? कार्य किया है। स्पष्ट है, आपको समझ में आया होगा। अब कार्य का मात्रक क्या होता है? कार्य का वैसे एसआई मात्रक तो क्या होता है? जूल। क्या होता है एसआई मात्रक इसका? एसआई मात्रक होता है जूल। एसआई मात्रक आपको पता होना चाहिए, एसआई मात्रक सबसे बड़े मात्रक होते हैं। इसका अब अन्य मात्रक क्या हो सकता है? अन्य मात्रक देखना आप। बल, बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन। बल का अन्य मात्रक क्या होता है? न्यूटन। और विस्थापन का अन्य मात्रक क्या होता है? मीटर। तो यहाँ पर इसका अन्य मात्रक क्या हो सकता है? Newton into metre. क्या हो सकता है अन्य मात्रक? Newton into metre. और एक जूल में कितने अर्ग होते हैं ये भी पता होना चाहिए आपको। एक जूल में दस की घात सात अर्ग होते हैं। कितने अर्ग होते हैं? दस की घात सात अर्ग होते हैं। कार्य एक क्या है? कार्य एक अदिश राशि है। वैसे मैं इसके बारे में एक पूरा वीडियो बनाऊंगा जहां पर सदिश और अदिश राशि के बारे में एक्सप्लेन करेंगे। इसके बाद बात करते हैं त्वरण। अब इसके जो बचे हुए ऑप्शन हैं उनको क्लियर करते हैं एक एक को। त्वरण, अब त्वरण क्या होता है दोस्तों, त्वरण के बारे में चर्चा करते हैं। त्वरण, त्वरण होता है वेग अपॉन समय। त्वरण क्या होता है दोस्तों? वेग अपॉन समय। इसको रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एस है। अब त्वरण के, त्वरण की डेफिनेशन क्या बन सकती है? मैंने आपको डेफिनेशन बनाना सिखा रखा है। जब भी कोई चीज अपॉन में होती है तो एकांक यूज करते हैं या सापेक्ष। तो एकांक समय में किसी वस्तु में वेग में परिवर्तन की दर क्या कहलाती है? त्वरण कहलाती है। वेग में परिवर्तन की दर किसी वस्तु में एकांक समय में वेग में परिवर्तन की दर क्या कहलाएगी? त्वरण कहलाती है। और आप जानते हो वेग, वेग का मात्रक भी आप पढ़ के आए हो। वेग का मात्रक क्या होता है? Metre by second. और यहाँ पर समय एक और दे रखा है, तो समय का मात्रक क्या होता है? सेकेंड। तो सेकंड से सेकंड गुणा होगा तो क्या हो जाएगा? सेकंड का स्क्वायर। तो यहाँ पर त्वरण का मात्रक क्या होगा? मीटर बाय सेकंड का स्क्वायर। ठीक, त्वरण क्या है दोस्तों? त्वरण भी एक सदिश राशि है। इसके बाद चर्चा करते हैं हम घनत्व पे। घनत्व क्या होता है?
घनत्व, घनत्व को हम रिप्रेजेंट करते हैं डी से, घनत्व को रिप्रेजेंट करते हैं डी से। अब घनत्व क्या होता है? घनत्व होता है द्रव्यमान बटा आयतन। इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी? एकांक आयतन में उत्पन्न द्रव्यमान, एकांक आयतन में उत्पन्न द्रव्यमान क्या कहलाता है? घनत्व कहलाता है। इसका मात्रक क्या होगा? द्रव्यमान का मात्रक होता है केजी। द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है दोस्तों? केजी। इसके बाद बात करते हैं आयतन, लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई। तो इनको किसमें मापते हैं? मीटर में। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? मीटर क्यूब। तो केजी मीटर क्यूब, ये मात्रक किसका होता है दोस्तों? ये होता है घनत्व का। याद रखना वेरी मोस्ट है, पिछली बार आपसे अपेक्षित घनत्व पूछा गया था, तो इस बार आपसे घनत्व का फॉर्मूला या मात्रक पूछ सकता है। इसके बाद बात कर लेते हैं गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा होती क्या है दोस्तों? किसी भी वस्तु में गति के कारण से जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे क्या कहते हैं? गतिज ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? जूल। गतिज ऊर्जा का जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला होता है आपका एक बटा दो एम we square. ई बराबर क्या होता है? ई के बराबर एक बटा दो एम we square, मतलब द्रव्यमान और वेग के वर्ग के स्क्वायर के समानुपाती होती है। गतिज ऊर्जा बहते हुए पानी की ऊर्जा उदाहरण। इसके बाद हवा का चलना, पतंग का उड़ना, ये सभी किसके उदाहरण हैं? गतिज ऊर्जा के। एक यांत्रिक ऊर्जा होती है। यांत्रिक ऊर्जा क्या होती है दोस्तों? गतिज और स्थितिज ऊर्जा, इन दोनों का योग क्या कहलाता है? यांत्रिक ऊर्जा कहलाता है। अब स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? किसी वस्तु की स्थिति, किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन करने पर उसमें क्या हो जाती है? कुछ ऊर्जा संचित हो जाती है। आपने बचपन में चाबी वाली गाड़ी देखी होगी, आप उसकी चाबी भरते हैं तो उसकी जो अंदर जो छल्ले होते हैं वो क्या होते हैं? एक फैले हुए रहते हैं, लेकिन चाबी भरते हैं तो पास पास आ जाते हैं, और जैसे ही आप उसको छोड़ते हो चाबी भर के गाड़ी को, गाड़ी चलने लग जाती है। तो उसके अंदर क्या हुई? वस्तु की स्थिति में परिवर्तन हुआ, एक ऊर्जा संचित हुई, और ये ऊर्जा कहलाती है स्थितिज ऊर्जा। समझना, स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन करने पर उसमें जो ऊर्जा संचित होती है वो क्या कहलाती है? उसकी स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। उदाहरण क्या क्या है इसके? उदाहरण है इसके जैसे बांध, बांध से टरबाइन पर पानी गिरना किसका उदाहरण है? स्थितिज ऊर्जा का। गतिज ऊर्जा मत कर देना गलती से, गलत हो जाएगा आपका क्वेश्चन। इसके बाद तीर कमान चलाना, तीर कमान चलाने में आपने देखा होगा स्थिति परिवर्तन करते हैं हम, फिर उसके बाद एक ऊर्जा संचित होती है, हम छोड़ते हैं, तो ये भी क्या है दोस्तों? स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण। गिलगोल से पत्थर मारना, ये भी किसका उदाहरण है? स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है। और स्प्रिंग में संचित ऊर्जा किसका उदाहरण है? स्थितिज ऊर्जा का। आज के लिए इतना ही काफी है। इसके लिए आपको very very thank you class attend करने के लिए, और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना। Thank you very much, good luck, good bye.